8 अप्रैल को होने वाला Surya Grahan इस साल का पहला पूर्ण Surya Grahan है, जो बेहद दुर्लभ है। ये पूर्ण Surya Grahan अमेरिका से लेकर मैक्सिको और मैक्सिको से लेकर कनाडा तक देखा जा सकेगा। दो दिनों बाद होने जा रही ये एक ऐसी खगोलीय घटना है जो इसके बाद दोबारा जल्दी देखने को नहीं मिलेगी। वैज्ञानिक, खगोलशास्त्री और अंतरिक्ष में दिलचस्पी लेने वाले लोग इस Surya Grahan का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि अगर 8 अप्रैल को पूर्ण Surya Grahan का नजारा देखने से चूके तो इसको दोबारा देखने के लिए कम से कम अगले 20 सालों तक इंतजार करना पड़ेगा। जब यह अद्भुत नजारा आसमान में दिखाई देगा, उस दौरान दिन में रात हो जाएगी, यानी अंधेरा हो जाएगा। दो दिन बाद लगने वाले इस पूर्ण Surya Grahan के दौरान एक ऐसा समय भी आएगा जब चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य को ढक लेगा, जिसकी वजह से सात मिनट पाँच सेकंड तक सूरज तो दिखाई नहीं देगा। पूर्ण Surya Grahan तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच से होकर गुजरता है। इस समय चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नजदीक आ जाता है। इस पूर्ण Surya Grahan के दौरान सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाएंगे। यही वो वक्त होता है जब सूरज की रोशनी पृथ्वी पर नहीं पहुंच पाती है और दिन में रात जैसा माहौल हो जाता है। अगर अब आप भी ये सोच रहे हैं कि Surya Grahan एक ही तरह का होता है तो आप गलत हैं, क्योंकि Surya Grahan भी तीन तरह का होता है: पूर्ण Surya Grahan, आंशिक Surya Grahan और वलयाकार Surya Grahan. 8 अप्रैल को जो Surya Grahan होने जा रहा है वो पूर्ण ग्रहण है। अब आपको बताते हैं कि पूर्ण Surya Grahan होता क्या है। तो जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी एक सीधी रेखा में आ जाते हैं तब पूर्ण Surya Grahan लगता है। ये Surya Grahan आंशिक Surya Grahan से बिल्कुल अलग होता है। पूर्ण Surya Grahan की स्थिति तब बनती है जब धरती का एक हिस्सा पूरी तरह से अंधेरे में तब्दील हो जाता है। इस समय चांद जमीन के सबसे ज्यादा नजदीक होता है। वहीं आंशिक Surya Grahan के दौरान चांद पृथ्वी को पूरी तरह से नहीं ढकता, मतलब इसमें चांद की परछाई धरती के पूरे हिस्से को ना ढकते हुए केवल एक ही हिस्से को ढकती है। जब ऐसा होता है तब उसे ही आंशिक Surya Grahan कहते हैं। बात करें Surya Grahan के तीसरे प्रकार की तो वलयाकार Surya Grahan वो होता है जब चांद धरती से दूर होता है। इस दौरान चांद सूर्य को पूरी तरह ढक नहीं पाता, लेकिन इस दौरान सूर्य रिंग ऑफ फायर जैसा दिखता है क्योंकि चांद छोटे आकार में दिखाई देता है। अब आपको बताते हैं अग्नि वलय यानी रिंग ऑफ फायर के बारे में। दरअसल रिंग ऑफ फायर वलयाकार Surya Grahan के दौरान बनता है। ये तब बनता है जब सूर्य का केंद्र चांद से ढक जाता है, जिससे सूर्य का केवल किनारा ही दिखाई देता है और ऐसी स्थिति में सूर्य का बाहरी किनारा बिल्कुल आग के छल्ले जैसा दिखाई देता है। इसी को अग्निवलय या रिंग ऑफ फायर कहते हैं। इसलिए सभी सूर्य ग्रहणों में रिंग ऑफ फायर नहीं बनता। इससे पहले साल 1973 में पूर्ण Surya Grahan लगा था और उस समय सूरज सात मिनट चार सेकंड तक दिखाई नहीं दिया था, लेकिन उस दौरान ये ग्रहण सिर्फ अफ्रीकी महाद्वीपों पर दिखाई दिया था। Team news nation.